रेप पार्टी मामले के बाद एल्विश यादव एक और मुसीबत में पड़ गए। एल्विश यादव की यूट्यूबर maxtern सागर ठाकुर के साथ झड़प हो गई। एल्विश ने अचानक अपने समर्थकों के साथ जाकर मारपीट की, जिसके बाद उनकी दोस्त मनीषा रानी ने उन्हें इंस्टाग्राम से अनफॉलो कर दिया। जी हां, बता दें कि मारपीट मामले और रेप पार्टी केस के बाद एल्विश यादव एक बार फिर बड़ी मुसीबत में फंस गए हैं। इस बार पुलिस ने किसी पर शारीरिक हमला करने के आरोप में आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस और 506 के तहत मामला दर्ज किया है। उसके बाद उनकी सबसे अच्छी दोस्त मनीषा रानी ने भी एल्विश यादव को अनफॉलो कर दिया है। नेटिजन्स ने मनीषा की फॉलोइंग लिस्ट का स्क्रीनशॉट शेयर किया, जहां एल्विश का नाम अब गायब है और वे इसके पीछे की वजह अटकलें लगा रहे हैं। विवादों से भरे रियलिटी शो बिग बॉस 17 में मनीषा रानी और एल्विश यादव अच्छे दोस्त बन गए थे। उनकी केमिस्ट्री को दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया, सराहा भी। शो के बाद उन्हें कई बार साथ घूमते हुए भी देखा गया। हालांकि अब फैंस को पता चला है कि दोनों ने एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया है। हाल ही में एल्विश यादव ने अपने 8-10 समर्थकों के साथ मिलकर यूट्यूबर maxtern सागर ठाकुर की गुरुग्राम की एक कपड़े की दुकान में जाकर पिटाई कर दी थी। पुलिस को दिए गए अपने बयान में सागर ठाकुर maxtern ने आरोप लगाया कि पिछले कुछ महीनों में एल्विश फैन पेजों ने नफरत फैलाई, जिससे वह व्यवस्थित हो गया। मुझे एल्विश ने मिलने के लिए कहा था, लेकिन मुझे लगा कि यहाँ बातचीत होगी। जब वो दुकान पर आया, वह और उसके 8 से 10 गुंडे जो कि नशे में थे, मुझे पीटने लगे और अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने लगे। एल्विश यादव ने मेरी हड्डी तोड़ने की कोशिश की। पुलिस ने प्रेस को बताया कि वे यूट्यूब पर एक दूसरे के साथ भिड़ रहे थे और maxtern ने उनके खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी भी की थी। हालांकि दोनों के बीच हाथापाई होने के बाद हालात काफी बिगड़ गए। एल्विश यादव ने अपने लाइव में आके कहा कि अगर कोई उनके समर्थकों को मां बहन की गाली देगा तो वह उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें दूसरों को सच्चा हिंदू होने का प्रमाण पत्र देना होगा। अब मनीषा रानी ने एल्विश यादव को इंस्टाग्राम पर अनफॉलो कर दिया है, जिसके बाद उनकी दोस्ती पर भी सवाल उठ रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल APS MEDIA को सब्सक्राइब करना ना भूलें।